देव भुमी उत्राखन की युवा साथियों को रोजगार मेले के लिए बहुत बहुत बधाई जिनको आज नियुक्ति पत्र मिल रहे हैं उनके लिए आज नई शुरुवात का आउसर है इससे निश्चित रुप से आपका जीवन आपके परिवार का जीवन बदलने वाला है लेकिन जिस सेवा में आज आप प्रवेश कर रहे हैं वो सिर्फ आपका जीवन बदलने का नहीं बलकि वो व्यापक बदलाव का माध्यम है अपने सेवा भाव से आपको राज्य और राष्ट में विकास और विश्वास के प्रयासों में अपना भरपूर योगदान देना है आप में से तो अधिक्तर साथी सिक्षा के एक शेत्र में सेवा देने वाले हैं नई राष्य सिक्षा निती के माध्यम से भारत के युवाओं को नई सदी के लिए तियार करने का संकल्प आज देश ने लिया है उत्राखंड में इस संकल्प को जमीन पर उतारने का धायत्व आप जैसे मेरे युवाओं साथियों केंद्र सरकार हो या फिर उत्राखंड की भाज़पा सरकार हो हमारा ये निरंतर प्रयास है कि हर युवाओं को उसकी रूची के अनुसार युग्यता के अनुसार नए आउसर मिले सभी को आगे बढ़ने का उचित माध्यम मिले सरकारी सेवाओं में भर्तियों का ये भ्यान भी इसी दिशा में उठाया गया कदम है बीते कुछी महिनों में केंद्र सरकार ने देश के लाखो युवाओं को नियुक्ति पत्र दिये हैं देश भर में जहां भी भाजपा सरकारे हैं केंद्र सासीत प्रदेश हैं वहां भी बड़े स्तर पर इस प्रकार के अभ्यान चलाए जा रहे हैं मुझे खुशी है कि आज इस में उत्राखन भी जूट रहा है साथियों हमें उस पुरानी धारणा को बदलना है कि पहाड का पानी और पहाड की जवानी पहाड के काम नहीं आती ये चीज हमें बदलनी है इसलिए केंद्र सरकार का निरंतर प्रयास रहा है कि उत्राखन के युवाओं और ये हमारी युवापीडी अपने घावों की तरफ लोटे इसके लिए पहाड में रोजगार और स्फरोजगार के नए अवसर बनाए जा रहे हैं आज आप देखिए इतनी सडके बन रही हैं रेल लाइने बीच रही है यानि उत्राखन में इंफ्रास्ट्रक्चर पर इतना निवेश हो रहा है इससे दूर सुदूर गाउं तक आना जाना तो आसान हो ही रहा है बड़ी संख्या में रोजगार भी बन रहे हैं कंस्ट्रक्शन के काम में स्रमीक हो इंजीनियर हो या फिर रौ मट्रियल के उद्योग हो छोटे छोटे कारोबार हो हर जगह काम के अवर्सर बढ़ रहे हैं ट्रांस्पोर्ट सेक्टर में भी डिमांड बढ़ने से युवाओं को नए मोके मिल रहे हैं पहले इस प्रकार के रोजगार के लिए भी उत्रांखन के मेरे ग्रामिन नौजवानों को हमारी बेटे बेटियों को शेहर के तर भागना ही पड़ता था गाउं गाउं में इंटरनेट सेवा डिजिटल सेवा देने वाले कॉमन सर्विस सेंटर्स में भी हजारों युवा काम कर रहे हैं साथियों जैसे जैसे उत्रांखन के दूर सुदूर के इलाके रोड रेल और इंटरनेट की कनेक्टिविटी से जुड रहे हैं वैसे वैसे टूरिजम सेक्टर का भी विस्तार हो रहा है नए नए परियटन सल टूरिजम मैप में आ रहे हैं इसमें उत्रांखन के युवाओं को वही रोजगार घर के नद्दिग मिल रहे हैं जिसके लिए वे पहले बड़े शहरों का रुख करते थे मुद्रा युजना टूरिजम में रोजगार और स्वरोजगार को बल देने में बहुत मदद कर रही है इससे दुकान, ढाबे, गेस्ट आउस, होमस्टे ऐसा व्यवसाय करने वाले साथियों को दस लाख रुपिय तक का रण बिना गैरंटी के मिल रहा है पुरे देश में अभी तक अड़तीस करोड मुद्रा रोण दिये गए है इदन पाने वाले लगभक आठ करोड हुआ पहली बार उद्द्यमी बने हैं इसमें भी महिलाएं SC, ST, OBC वर के हमारे साथी उनका हिस्सा सबसे ज़्यादा है उत्राखन के हजारों साथी भी इसका लाब ले चुके है साथियों भारत के युवाओं के लिए ये अद्वूत संभावनाओं का अमृत्काल है आपको इसे अपनी सेवाओं के माध्यम से निरंतर गती देनी है एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ और मैं आशा करता हूँ कि आप उत्राखन के लोगों की उत्तम सेवा करेंगे उत्तराखन को आप उत्तम बनाने में योगदान देंगे और इससे हमारा देश भी ससक्त होगा, समर्थ होगा, समृद्ध होगा बहुत बहुत धन्यवाद